नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel GM Judicial Academy में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज का ये video lecture Jharkhand higher judicial service exam पर बेस्ड है और अभी दो दिन और बचे हैं आप लोगों के फॉर्म भरने का, इसलिए जो लोग फॉर्म ना भर पाए हों वो जल्दी से फॉर्म अपना ऑनलाइन अप्लाई कर दें ताकि वो फिर इसकी तैयारी स्टार्ट कर दें। अब <clears throat> Jharkhand हायर जुडिशल सर्विस के एग्ज़ाम की तैयारी कैसे की जाए और उसकी तैयारी कहाँ से की जाए, ये आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। तो सबसे पहले मैं यही बताना चाहूँगा कि आप लोग झारखंड हायर जुडिशल सर्विस के एग्ज़ाम की Direct Mains की तैयारी करिए, क्योंकि अभी तक झारखंड हायर जुडिशल सर्विस का जो सिलेबस में Pre का सिलेबस हम रहा है और मेंस का भी सिलेबस रहा है। तो आप लोगों को क्या करना है कि Pre की तैयारी नहीं करनी है, क्योंकि ज़्यादातर आप देखेंगे पिछले के एग्ज़ाम में कि सीधा मेंस हुआ है। ऐसी परिस्थिति में आप लोगों को मेंस की तैयारी करने के लिए आप उस पूरे सिलेबस को एक बार उसका एनालिसिस करिए और जो भी आप देखेंगे कि <clears throat> आईपीसी, बीएनएस, सीआरपीसी, बीएनएसएस और इंडियन एविडेंस एक्ट के साथ भारतीय साक्ष्य अधिनियम, यानी नया और पुराना दोनों क्रिमिनल लॉ को जोड़ा गया है। आपको दोनों की तैयारी करनी है तो सबसे पहले आप इन एक्टों को एक साथ उठाइए और उनका जो है तुलनात्मक यानी कि कंपैरेटिव स्टडी करिए। इससे फ़ायदा क्या होगा कि जब आप आईपीसी पढ़ेंगे तो इसके साथ साथ बीएनएस के सेक्शन को याद करने में आसानी होगी, क्योंकि बेसिक आप देखेंगे बेसिकली इसके फैक्ट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आया है। तो आप उसको तैयारी करेंगे। इसके साथ साथ सीआरपीसी और बीएनएसएस को यानी भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता को भी तैयार करेंगे और एविडेंस एक्ट के साथ भारतीय साक्ष्य अधिनियम में जो सेक्शन में कुछ प्रावधान चेंज हुए हैं, क्योंकि अगर आप दोनों को तुलनात्मक तैयारी करेंगे तो आपकी तैयारी बहुत अच्छे से हो जाएगी। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोग क्रिमिनल लॉ तैयार करिए। <clears throat> फिर झारखंड में जो वहाँ का लोकल लॉ है, जैसे जैसे कि संथाल परगना एक्ट, टेनेंसी एक्ट, तो इन दोनों को भी आप अच्छे से तैयारी कर लीजिए, क्योंकि ये आपके लिए एकदम नया होगा और आपको इसको अच्छे से तैयारी करना चाहिए। तो अगर इसको तैयार कर लेंगे, क्योंकि बाकी आप देखेंगे जो पेपर्स हैं उसमें आपका जो सिलेबस है लगभग लगभग काफ़ी हायर जुडिशल सर्विस एग्ज़ाम के सिलेबस से मेल खाता है। तो इन्हीं विषयों पे आप तैयारी करिए। इसके साथ साथ मैं ये भी इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से आपको ये अपडेट करना चाहूँगा कि 9 दिसंबर से हमारी झारखंड के लिए एक special target batch class start हो रही है, जिसमें हम मेंस की तैयारी कराएंगे। और अगर प्री एग्ज़ाम होता है, क्योंकि प्री एग्ज़ाम होने में हमेशा संदेह रहा है, इसका हमेशा एग्ज़ाम डायरेक्ट मेंस ही हुआ है, तो प्री की भी तैयारी करवाएंगे। तो आप लोग इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि ये बैच एकदम रिजल्ट ओरिएंटेड बैच होगा। इसमें हम आप लोगों को क्वेश्चन आंसर फॉर्म में पढ़ाएंगे, आपका वीकली टेस्ट लेंगे और आपकी आंसर राइटिंग को चेक करेंगे कि आपने जो आंसर लिखा है उसमें कितनी रिलेवेंसी है और कितना पार्ट रिलेवेंट नहीं है। ये सारी बातें आपको उस टेस्ट सीरीज़ के माध्यम से बताई जाएंगी, ताकि आप लोग अपना अपनी तैयारी अच्छे से करके और अपनी कमियों को, अपनी गलतियों को सुधार करिए और इस परीक्षा में अपना एक सीट सुनिश्चित करिए। तो आगे के वीडियो लेक्चर में आप लोग बने रहिए और हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़े रहिए, क्योंकि अगर आप लोग हमारे लेक्चर के विषय में अपने लाइक और कमेंट करते हैं तो निसंदेह हमको बहुत ही, हमें भी उत्साह मिलता है और आप लोगों से उम्मीद है कि आप लोग ज़रूर करिए, ताकि हम आपके लिए इसी प्रकार के अच्छे वीडियो लेक्चर आपको प्रोवाइड कराते रहें। धन्यवाद।